Hey everyone, welcome and welcome to Vionika vlogs. आज मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे मैंने पाँच से दस मिनट के अंदर अपने फ्रिजी और वेवी हेयर को स्ट्रेट कर लिया है और बहुत अच्छा वाला लुक आ जाता है स्ट्रेट करने के बाद में। आपके हेयर लंबे भी लगने लगते हैं और साथ में मैनेजेबल सा लुक हो जाता है। तो ये मेरे नेचुरल हेयर हैं, मेरे हेयर वेवी हैं, मतलब ना बहुत ज़्यादा स्ट्रेट हैं और ना बहुत ज़्यादा करली हैं, तो इन्हें थोड़ा सा मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। और अभी मैं आपको पीछे से अपने हेयर दिखाती हूँ, ये देखिए, मतलब ऐसे वेव्स बन के आती है मेरे हेयर में। तो मैं यहाँ पे यूज़ करने जा रही हूँ फ़िलिप्स का ये ब्रश वाला straightener, जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने शॉर्ट्स में अपलोड करा था, इसका रिव्यू, जिसको आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है। पर उस वीडियो में हमेशा बहुत सारे क्वेश्चंस आते रहते थे, उनमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मुझे ये आया कि क्या मैं कोई हीट प्रोटेक्टर यूज़ करती हूँ अपने हेयर को स्ट्रेट करने के पहले। तो जी हाँ, मैं लिवॉन का सीरम यूज़ करती हूँ। आप भी ऐसा कोई ना कोई हीट प्रोटेक्टर ज़रूर यूज़ करें ताकि आपके हेयर डैमेज से बचे। और मैं फ़िलिप का straightener बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ, लगभग मुझे तीन साढ़े तीन साल हो चुके हैं इसको यूज़ करते करते। इसमें दो टेम्परेचर की सेटिंग आती है, आप अपने अकॉर्डिंग उसे सेट कर सकते हो। और वैसे तो जब मुझे बहुत अच्छे से स्ट्रेट करने होते हैं तो मैं हेयर का छोटा छोटा सा ऐसे पार्टीशन करती हूँ और छोटे छोटे पार्ट लेकर के स्ट्रेट करती हूँ उसे नीचे से भी और ऊपर से भी। पर अभी मुझे थोड़ी सी जल्दी में जाना है तो मैंने बस मिडिल पार्टीशन किया है और अपने हेयर्स को दो भाग में बांट लिया है और बस एक एक करके बस जस्ट मैं उसे कॉम्ब करती जाऊंगी और मेरा हेयर स्ट्रेट हो जाएगा। तो देखिए कितना सिंपल है ये, बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट है इसे यूज़ करना। आपको बस नॉर्मली जैसे आप अपने हेयर को कॉम्ब करते हो वैसे कॉम्ब करते जाना है और इतना प्यारा वाला फिनिश और लुक देता है ना ये आपको, आपके हेयर बहुत ज़्यादा स्मूथ भी फील होते हैं। मैंने जब शॉर्ट में इस straightener brush का रिव्यू दिया था तो उस टाइम पे मुझे बहुत सारे कमेंट आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, आप लोगों की बहुत सारी क्वेरीज़ हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक लॉन्ग वीडियो बना करके वो सारे क्वेश्चंस का आंसर दिया जाए। तो एक क्वेश्चन मुझे बहुत ज़्यादा आता है कि ये कितना लंबा टिकता है, मतलब अगर आपने हेयर स्ट्रेट कर लिए तो ये कब तक स्ट्रेट रहते हैं। तो वैसे तो ये जब तक आप हेयर वॉश नहीं करोगे तब तक वो जो एक स्मूथ वाला फिनिश आता है ना, और आपके हेयर में कि आपके हेयर में कोई ऐसे वेव नहीं दिखती है और ज़्यादा करली से नहीं दिखते, वो आप जब तक वॉश नहीं करोगे तब तक रहता है। हाँ, जितना स्ट्रेट जिस दिन आप करोगे उस दिन रहेगा, उतना स्ट्रेट वो नेक्स्ट डे नहीं रहता, पर बहुत अच्छा वाला फिनिश तब भी रहता है। मैंने ये जब हेयर स्ट्रेट किए थे उसके तीन दिन बाद मैंने हेयर वॉश किया था और तीसरे दिन तक मेरे हेयर बहुत अच्छे से स्ट्रेट थे और बहुत मैनेजेबल वाला लुक लुक रहेगा आपके बालों में। तो इसके लिए डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और साथ में ये बहुत कन्वीनियंट है, बहुत ज़्यादा। आपको अगर जल्दी में कहीं जाना है ना तो भी आप पाँच से दस मिनट हार्डली लगते हैं और आप अच्छे से अपने बालों को स्ट्रेट कर सकते हैं। आप देखिए कितना प्यारा वाला लुक आ गया है मेरे हेयर पे। तो इस straightener के रिव्यू वाले वीडियो का लिंक मैं कमेंट में पिन कर दूंगी, तो आप उसे जाकर के चेक करिए। और अगर इस वीडियो के बाद में भी आपकी कोई क्वेरी रहती है, कोई भी क्वेश्चन रहता है, तो आप मुझे कमेंट में पूछिए, मैं उनका जवाब ज़रूर दूंगी। तो that's it for the video, subscribe for more, bye bye.